हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो बिटकॉइन फ्रेंड्स उसी जगह पे है जहाँ पे हम लोग पिछले काफ़ी दिन से देख रहे हैं। अब हो सकता है आप लोग भी मेरे वीडियोस देख के सोचते हो क्या यार सेम चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, पर प्रॉब्लम यह है कि कुछ बताने के लिए है नहीं बिटकॉइन के बारे में फ़िलहाल। अब यहाँ पे एक आज एक नई चीज़ बस मैंने ऐड करी है फ़िलहाल, क्योंकि बड़ी न्यूज़ आने वाली है, हो सकता है बड़ी न्यूज़ आ जाए यहाँ पे। तो बिटकॉइन जो है फ्रेंड्स वो अगेन उसी रेंज में चल रहा है, जैसे मैंने आपको कल भी बताया था, कल जो मैंने शाम को वीडियो बनाया था उसमें भी मैंने आपको बताया था कि 38.5 वाला जो सेक्शन है ना वो उसे ब्रेक करना पड़ेगा। पर प्रॉब्लम यह है कि वो 38.5 को ब्रेक कर नहीं पा रहा है, क्योंकि 38.5 को यहाँ से अगर वो ब्रेक एक बार करता है तो नेक्स्ट उसके पास 40 आएगा और फिर उसके बाद यहाँ पे 42 का जो रेंज है, ये वाला रेंज, ये वाला रेंज ये आएगा। तो अभी पर प्रॉब्लम यह है कि रेजिस्टेंस उसको बार बार वहीं पे मिल रहा है, जिस वजह से बिटकॉइन ऊपर जा नहीं रहा है। अब बिटकॉइन ऊपर जा नहीं रहा, उस वजह से कोई बहुत बड़ी जो है कहानी कहीं पे हो नहीं रही है। इसके अलावा Crypto के बारे में कुछ न्यूज़ है, कोई बहुत कुछ बहुत बड़ी न्यूज़ है और कुछ बहुत प्रॉमिसिंग न्यूज़ है जो मुझे आप लोगों को देनी है। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं ट्रॉन के बारे में। तो जो ट्रॉन के बारे में न्यूज़ आ रही है वो ये आ रही है कि जो Crypto वेल है वो मैसिव अमाउंट ट्रॉन में लगा के बाय करने के प्लान में है, और जिस वजह से अगर आप ट्रॉन में जाएंगे तो ट्रॉन का जो प्राइस है एक्चुअली में वो बढ़ा भी है। काफी दिनों बाद थोड़ा एक बढ़िया गेन यहाँ पे ट्रॉन में मिला है। तो अगर ये न्यूज़ में सारी चीजें सही हैं, I guess business take में न्यूज़ है तो ये इनका बिजनेस टेक जो सेक्शन है उसमें न्यूज़ है इनका, टेक टाइम्स का, तो यहाँ पे चांसेस नहीं है ऐसे कि न्यूज़ गलत हो। तो अभी आप एक काम कर सकते हैं कि अगर आपका ट्रॉन जो है आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो थोड़ा सा ट्रॉन आप लेके रख सकते हैं, थोड़ा सा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा ले लो, पर हाँ दो तीन सौ जो कॉइन्स है वो ले सकते हो कि अगर तीन सौ कॉइन अठारह सौ रुपये के आएंगे तो अगर कुछ उल्टा सीधा नहीं हुआ तो आपको ऐसा नहीं है कि बहुत मेजर यहाँ पे नुकसान होगा। और अगर आपका यहाँ पे गाड़ी चल निकली एक बार ट्रॉन की तो आगे चल के बेटर है। बट ट्रॉन पे अगर आप लॉन्ग रन पे बात करेंगे तो बहुत अच्छा फ्यूचर है। अगर इन्वेस्ट नहीं किया है तो ट्रॉन एक ऐसा कॉइन है जिस पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो। फिलहाल न्यूज़ अच्छी है तो छोटा सा अमाउंट, जैसे आपको पहले ही बोलता हूँ बड़ा अमाउंट मत लगाओ, छोटा सा अमाउंट यहाँ पे लगा के आप ट्रॉन में रख सकते हो। सबसे बड़ी न्यूज़ जो है वो मैं आपको सबसे एंड में बताऊंगा यहाँ पे। चलिए अगली जो न्यूज़ चल रही है वो चल रही है एक और न्यूज़, और वो ये है कि एक कॉन्फ्रेंस है जो चल रही है मियामी में बिटकॉइन ट्रेडर्स की, वो एक बहुत बड़ा यहाँ पे जो रोल है प्ले कर सकती है Crypto करेंसी के बारे में। कॉन्फ्रेंस जो है चल रही है, एक बार क्या वहां पे होता है, कैसे रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो चीजें हैं सारी की सारी हमें समझ में आएंगी, तब मैं एक बार आपको जो इसका अपडेट होगा बताऊंगा। पर ये बहुत प्रॉमिसिंग जो है गेम होने वाला है यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस के बाद कि कहाँ पे हमारा जो है Crypto है वो जाता है, क्योंकि इस कॉन्फ्रेंस में बहुत बड़े बड़े लोग आने वाले हैं, बहुत बड़ी बड़ी जो वेल्स है मार्केट की वो सब वहां पे अवेलेबल होंगी।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले कर सकता है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ आ रही है वो बेसिकली हमारी आ रही है माइक नोवागेट्स की तरफ से। ये प्लान कर रहे हैं 100 मिलियन इन्वेस्टमेंट का Crypto फंड में। तो Crypto फंड आई गेस आपको पता होगा, अगर नहीं भी पता है तो Crypto फंड बेसिकली वो चीज़ होती है कि जो लोग Crypto में अपना अपना Crypto स्टार्ट करना चाहते हैं करेंसी, उनको बैक करने के लिए, सपोर्ट करने की यहाँ पे बात हो रही है। तो ये भी एक बड़ी चीज़ है। यहाँ पे भी अगर जब ये 100 एम का इन्वेस्टमेंट होगा तो बहुत अच्छा रिजल्ट इसका भी देखने को मिलेगा। एक चीज़ और है फ्रेंड्स, अगर आप ये ट्रेंड की तरफ देखें जो मैं आप लोगों को चीज़ें बता रहा हूँ, तो यहाँ से एक चीज़ और निकल के आती है कि बहुत सारे कॉर्पोरेट हैं, वेल्स हैं जो यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिनके पास पैसा है, तो उससे भी काफ़ी जल्दी हमें अच्छा जो है एक लेवल मिल सकता है। और यहाँ पे सबसे अच्छा पर मेन जो गेम है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो इसका 38 को ब्रेक करना। एक बार ये बिटकॉइन ने 38 को जहाँ ब्रेक कराना तो बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग हमें मिल सकता है बाकी के हमारे ऑल्ट कॉइन में भी। अब सबसे बड़ी न्यूज़, सबसे अभी तक की अगर मैं बोलूँ इस महीने, ये महीना तो स्टार्ट हुआ है क्या, पिछले 2-3 महीने की बोलूँ सबसे बड़ी न्यूज़, आरबीआई बैंक्स हमारे Crypto को मना कर रहे थे कि भाई एपीआईज बंद हो रहे थे, और अब सबसे बड़ी न्यूज़ ये आई है कि Standard Chartered Bank will soon launch a crypto exchange. बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। बैंक्स, अगर अभी तक आपको मैं जैसे बताते आया हूँ, हॉस्पिटल्स आ रहे हैं, रिसर्च सेंटर आ रहे हैं, मोबाइल ऐप्स आ रही है, कॉर्पोरेट हाउस आ रहे हैं, और अब आ रहे हैं बैंक्स। ये जो है ये बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक वाली न्यूज़ है ये। अगेन टेक स्टोरी डॉट इन में है, प्लीज़ कमेंट करके मत करिएगा मैं फेक आपको स्टोरी बता रहा हूँ या फेक न्यूज़ बता रहा बता रहा हूँ कोई। जो यहाँ पे न्यूज़ पब्लिश हुई है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब अगर ये फेक न्यूज़ न्यूज़ है तो इन लोगों ने फेक न्यूज़ पब्लिश करी होगी, बस मुझे जो न्यूज़ दिख रही है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। और ये फेक नहीं है, ये ट्रू है, क्योंकि ट्विटर पे भी ऑफिशियल जो सोर्सेज है वहाँ से भी न्यूज़ आई है ये। तो Standard Chartered Bank जो है अपना Crypto एक्सचेंज लॉन्च करने के प्लान में है। इससे बहुत बड़ा जो है गेम चेंजर हो सकता है ये Crypto के इंडस्ट्री में, बहुत बड़ा गेम चेंजर, क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि जो सबसे बड़ा पैसा होता है वो होता है बैंक्स के पास, और अगर वो सपोर्ट में आएंगे यहाँ पे तो और जो बिलियनियर हैं उनको भी ट्रस्ट होने लग जाता है चीज़ के ऊपर कि हाँ यार ये चीज़ जो है सही हो रही है। तो ये जो है बहुत अच्छा रोल जो है यहाँ पे प्ले कर सकता है Crypto के मार्केट में। अब थोड़ा सा टाइम बताएगा बाकी का कि किधर की तरफ ये चीज़ जाती है। कॉइन्स के बारे में अगर हम लोग प्राइस की बात करें तो एक बार फटाक से जो प्राइस है सबके हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। तो बिटकॉइन आप लोगों को मैंने बोला ही है कि वो ग्राफ है एक डेली उधर की तरफ चल रहा है। अच्छी रिकवरी इथेरियम में भी दिखने को मिल रही है यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो।
और अभी भी कुछ अगर कॉइन्स जिनके बारे में मैं बात करूं, जितना मुझे इंफॉर्मेशन है मेरे पास फिलहाल के लिए, अच्छे जो कॉइन है, एक है आपका पुलका डॉट में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। वी चेन में अगेन मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अगर आपने अभी तक वी चेन में इन्वेस्ट नहीं करा है तो एक बार ध्यान से देखिए ज़रूर वी चेन को, क्योंकि वी चेन की बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ मार्केट में है। Cardano है, मैटिक है, पुलका डॉट है, ये तो चलिए है ही है, पर वी चेन पे भी आपको थोड़ा सा जो नज़र है वो अभी लगा के रखनी पड़ेगी, क्योंकि वी चेन आने वाले टाइम में बड़ी जो न्यूज़ है आपको लेके आ सकता है। shiba inu कॉइन में भी पॉजिटिव न्यूज़ चल रही है। दूसरी चीज़ dogecoin के बारे में हम लोगों ने आपको पहले भी न्यूज़ बताई थी। अभी अगला गेम है वो है इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग नाइन और नाइन थर्टी के अकॉर्डिंग जो इसकी लिस्टिंग का टाइम है, तो नौ बजे तक कुछ अपडेट मिल सकते हैं बिटकॉइन में। उसके बाद क्या होने वाला है वो बहुत क्रिटिकल होने वाला है, क्योंकि जैसे मैं न्यूज़ पढ़ रहा हूँ तो न्यूज़ बेसिकली लोगों का जो सेंटिमेंट है वो यही है कि यार नौ बजे के बाद जो बिटकॉइन सॉरी dogecoin को है हम लोग सेल आउट कर देंगे। अगर ये मेंटेलिटी के साथ लोग रहे तो नौ बजे के बाद इसका प्राइस गिर सकता है, तो आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और एक काम और भी कर सकते हैं doge में, मैं आपको बोलता हूँ कि अगर आपने dogecoin को थोड़ा अच्छे अमाउंट में लिया है, अच्छा मतलब कम अमाउंट में लिया है, जैसे कि 20, 25, 21 के में, तो थोड़ा सा ना प्रॉफिट बुक करके रख लो आप इस टाइम पे अपना, क्योंकि हो सकता है एक बार वहां पे लिस्टिंग हो, लिस्टिंग के बाद फिर से इसका प्राइस वही तेईस चौबीस रुपए में आ जाए, शायद मैं आपको बोल रहा हूं ऐसा हो सकता है। तो इस टाइम पे अगर आप अपना थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करके रख लोगे तो जल्दी जो आपकी रिकवरी है वो हो जाएगी, और जो आपका यहाँ से प्रॉफिट आता है उसको आप किसी और कॉइन में भी अगर इन्वेस्ट करना चाहो तो कर सकते हो। जैसे कि ट्रॉन में मैंने आपको बोला था आप कर सकते हो थोड़ा बहुत, और या फिर वीचेन में भी आप यहाँ पे कर सकते हो। एक और यहाँ पे बड़ी न्यूज़ है मेरे पास, वो है btt को लेके कि btt में भी एक बड़ा इन्वेस्टमेंट होने की उम्मीद है, जिस वजह से इसका जो प्राइस है हल्का सा बढ़ा, वो प्राइस तो बिटकॉइन की वजह से भी है, पर यहाँ पे भी एक हमें थोड़ा सा जो है पुश अप बिटकॉइन में भी, बिट टॉरेंट में भी, btt में भी मिल सकता है देखने को। तो इस पे भी थोड़ा सा देखिएगा अगर आपके पोर्टफोलियो में btt ऐड नहीं है तो। बाकी के कॉइन्स एक बार हम लोग देख लेते हैं जिनको हम लोग डेली एक बार देखते हैं। कल मैंने ये कॉइन्स एक्चुअली इस बार नहीं इसलिए नहीं देखे थे क्योंकि कल कुछ ज़्यादा मतलब था नहीं, क्योंकि मार्केट जो था हमारा अलग तरीके से चल रहा था। doge के बारे में हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, उसको मैं देख नहीं रहा हूँ। ट्रॉन को मैंने आप लोगों को दिखाई है, btt का भी हम लोगों ने चार्ट अभी देखा ही था। तो वी चेन अगेन मैं एक नया ऐड कर रहा हूँ जिसको हम लोग अभी अब डेली एक बार देखेंगे ज़रूर वी चेन के बारे में भी। तो वी चेन का भी आप अगर जो ग्राफ है वो यहाँ पे देख सकते हैं कि वन मंथ के बेस पे मैं देखूं तो बहुत ऊपर से नीचे आया है जब मार्केट जो था डाउन में गया था।
ईयर की बात करूं तो 1772 का इसने जो है यहाँ पे आपको दिखाया है। अगर जिसका टॉप पॉइंट में अगर बोलूं आपको तो बीस रुपए तक गया है अभी तक हाईएस्ट, तो पोटेंशियल है बहुत ज़्यादा इसमें। ऑल टाइम की अगर बात करें हम लोग तो जब ये आया था कुछ ये एक रुपये से स्टार्ट हुआ था, अट्ठारह की बात है ये, तो अच्छी जर्नी रही है यहाँ पे। एक से लेके अगर बीस तक की आप बात करें, जिसने एक में लिया होगा वो तो आज बहुत खुश होगा, इवन जिस प्राइस पे आज है उस पर भी वो बहुत खुश होगा। तो लॉन्ग टर्म पे आप वी चेन को एक्चुअली देख सकते हो, ये कॉइन वो नहीं है जो शॉर्ट टर्म पे है। वी चेन पे मैं एक डेडिकेट वीडियो भी बहुत ही जल्दी बनाने वाला हूँ, कंप्लीट हम लोग देखेंगे क्या यूज केस है उसका, क्या फ्यूचर प्रेडिक्शन है, कंप्लीटली इसको एक बार देखेंगे, पर वो जल्दी उसको मैं प्लान कर रहा हूँ। wink के बारे में भी अगर हम लोग बात करें तो wink में भी एक जंप अभी देखने को मिला था अगेन, पर wink के साथ प्रॉब्लम यही है कि जैसे जैसे हमारा मार्केट चल रहा है ये भी एक जगह पे अभी कैद हो गया हुआ है, वो रेंज उसकी वही हो गई हुई है जो बिटकॉइन वाली है। ये आपका अराउंड अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पॉइंट जीरो फोर के रेंज में बस ये घूम रहा है बीच में, कभी हल्का सा ये अप चला जाता है, उसके बाद वो नीचे आ जाता है, तो फोर से ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है पर ये यहाँ से निकल नहीं पा रहा है। अगेन बिटकॉइन एक बार ऊपर जंप करेगा तो इसमें हम लोगों को कुछ पॉजिटिव जो चीज़ें हैं वो दिख सकती हैं। आज की अगर मैं बात करूं तो सबसे जो आज दो ही कॉइन है आपको लेने और खरीदने और बेचने के लिए, एक है ट्रॉन और दूसरा है dogecoin. Dogecoin पे बस आपको थोड़ा सा संभल के आज गेम खेलना पड़ेगा उस पर। अगर तो बाय करने वाले हैं तो थोड़ा सा हल्का सा देखिए कब थोड़ा नीचे जा रहा है, और अगर सेल आउट का प्राइस है तो थोड़ा थोड़ा करके सेल कर दीजिए, क्योंकि एक बार जब कॉइन बेस पे लिस्टिंग होगी तो उसके बाद कुछ भी तरफ जा सकता है वो। हो सकता है उसका प्राइस आप सीधा आपको चालीस रुपये भी देखने को मिल जाए, और हो सकता है प्राइस अगेन उसका बाईस तेईस रुपए की रेंज में भी आपको देखने को मिल जाए। तो ये थे फ्रेंड्स सारे आज के अपडेट्स। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और नहीं आया है तो, तो डिसलाइक कर दीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.